Hello friends, welcome back to Shaloo Zayka kitchen. आज मैं आपके लिए chur chur naan की रेसिपी लेके आई हूँ। इसको amritsari chur chur naan या फिर amritsari kulcha भी कह सकते हैं, अमृतसरी नान भी बोलते हैं। आप जो चाहे वो नाम दे सकते हैं। तो देर न करते हुए चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा बाउल ले लिया है। अब मैं यहाँ पे चार कटोरी करीब मैदा लिया है, इसको छान के लूँगी। यहाँ पे मैंने मैदा का यूज करा है, आप चाहे तो आटे से भी बना सकते हैं। और इसको मैंने अच्छे से छान लिया है। तो इसको पहले तो अच्छे से छानना ही है ताकि जो बीच में गुठलियाँ और कचरा वगैरह हो वो निकल जाए। अब मैं यहाँ पे बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने हाफ चम्मच करीब बेकिंग पाउडर ऐड करूँगी। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर ना हो तो इसके जगह आप बेकिंग सोडा भी ले सकते हैं, और उसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम लीजिएगा, वन फोर्थ चम्मच ही लीजिए। यहाँ पे मैं पिसी हुई शक्कर ऐड कर रही हूँ, एक चम्मच से थोड़ा सा कम। आपके पास अगर हो तो डालिए, नहीं खड़ा शक्कर भी डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक ऐड करा है। और यहाँ पे मैं दही ऐड कर रही हूँ, घर का फ्रेश ताज़ा दही है। तो इसको मैं चार चम्मच करीब दही ऐड कर दिया है। अभी मैं तीन बड़े चम्मच करीब घी ऐड कर रही हूँ। मुझे बाइंडिंग के लिए अच्छे से घी चाहिए, तो पहले इसको हम अच्छे से मिक्स करके देखते हैं, ज़रूरत पड़ेगी तो और ऐड करेंगे। ये देखिए अच्छे से बाइंड हो रहा है। हम ऐसे मुट्ठी बांधेंगे और लड्डू बंधे, बस हमको इतनी बाइंडिंग चाहिए, तो हम और घी नहीं ऐड करेंगे। पानी डाल के इसका पराठे जैसा आटा गूँथ लेंगे। जैसा हम पराठे के लिए आटा लगाते हैं उतना ही सॉफ्ट आटा हमको चाहिए। तो थोड़ा-थोड़ा पानी करके यहाँ पे मैंने आटा लगा लिया है। अब इसको अच्छे से टक करके और हम इसके ऊपर घी ग्रीस करेंगे और इसको सेट होने के लिए दो से तीन घंटे के लिए रखेंगे। तो हाथ पे घी लगा के इसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और इसको सेट होने के लिए रख देंगे। दो से तीन घंटे में अच्छा फूल जाएगा। तो इसको साइड में कर लीजिए। यहाँ पे मैंने इतना पानी यूज करा है। अब मैं यहाँ पे स्टफिंग की तैयारी कर रही हूँ। इसके लिए मैंने एक बाउल ले लिया है। अब मैं इसमें पनीर कद्दूकस करूँगी। यहाँ पे मैंने डेढ़ सौ ग्राम करीब पनीर लिया हुआ है। इसको हम बारीक कद्दूकस से कद्दूकस कर लेंगे, इससे हमारी स्टफिंग बहुत अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल बारीक छेद वाला कद्दूकस लिया है, इसको अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। और साथ में ही मैं यहाँ पे आलू को लूँगी। आलू मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए लिए हैं, इसको भी अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। ये दोनों चीज़ें हमको कद्दूकस करके ही लेनी है, जिससे स्टफिंग में हमको आसानी होगी। ये देखिए हमने कद्दूकस कर लिया है। अब मैं यहाँ पे एक कटोरी से थोड़ा सा कम यहाँ पे बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर रही हूँ। प्याज बिल्कुल बारीक कटा हुआ ही होना चाहिए। और यहाँ पे मैंने दो से तीन हरी मिर्ची को बारीक काट लिया है। हरी मिर्ची आप आपके टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना तीखा खाते हो उतना डालिए। और बारीक कटा हुआ धनिया की पत्ती है।
इन सब चीज़ों को हमने डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, हाफ़ चम्मच से थोड़ा सा कम। हाफ़ चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर है, हाफ़ चम्मच से थोड़ा सा कम काली मिर्ची का पाउडर है और हाफ़ चम्मच अमचूर पाउडर है। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा जीरा ऐड करूँगी। ये देखिए खड़ा जीरा है ये, इसको डाल दिया है मैंने यहाँ पे। और हाफ़ चम्मच ही यहाँ पे लाल मिर्ची का पाउडर ऐड करा है और नमक स्वाद के अनुसार मिर्ची मैंने हाफ़ चम्मच ही डाला है क्योंकि मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची डाली है। तो मिर्ची आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, उसको मिक्स करेंगे। मैं यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी स्टफिंग बन गई है, इसको साइड में रखिए। ये देखिए हमारा आटा भी फूल के तैयार हो गया है, दो से तीन घंटे हो गए हैं। अब इसका एक हम छोटा सा बॉल तोड़ेंगे, जितना बड़ा हम पराठे के लिए लेते हैं उतना ही बड़ा चाहिए हमको। इसको अच्छे से रोल करेंगे और इसका हम अच्छा पतला सा रोटी बेलेंगे। जितना पतला हम बेल सकते हैं ना उतना पतला हम इसका रोटी बेलेंगे, क्योंकि अभी हम इसको अच्छे से घी से ग्रीस करके फोल्ड करने वाले हैं। तो सेप की चिंता बिल्कुल मत करिए, बस हमको पतला और अच्छे से बेलना है इसको। जितना भी पतला हम बेल पाएंगे तो अभी हमको सेप की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि कैसे भी तरीके से ये बने, लंबा गोल चौकोर कैसे भी बने, बस पतला बनना चाहिए। तो ये देखिए मैंने इसको बेल लिया है, थोड़ा और पतला कर लेती हूँ मैं इसको। मेरे चकले में जितना जगह है उतना मैं इसको पतला कर लेती हूँ। तो ये देखिए बिल्कुल पतला कर लिया है मैंने। अब मैं इसके ऊपर घी लगाऊंगी। यहाँ पे मैंने एक चम्मच करीब घी ले लिया है। इसको पूरे पे अच्छे से फैलाएंगे हम। तो यहाँ पे मैं अपने उंगलियों की सहायता से अच्छे से पूरे पे घी लगा लेती हूँ। इससे क्या हमारा नान बहुत ही खस्ता बनेगा और बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। तो इसको अच्छे से मैंने यहाँ पे फैला लिया है, आप देख सकते हैं पूरे पे मैंने इसको अच्छे से फैला लिया है। ऊपर से थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे ताकि इसको हमको रोल करने में आसानी रहे। अब हम इसको अच्छे से रोल कर लेंगे। ये देखिए ऐसे हमको अच्छे से रोल कर लेना है, जिससे हमारी ये जो नान है ना बहुत ही अच्छा खस्ता बनेगा। इसको थोड़े से हाथ से दबाते हुए अच्छे से रोल करेंगे और फिर इसको हम ऐसे ही फोल्ड कर लेंगे राउंड शेप में और ऊपर लाके इसका दबा देंगे किनार। और हाथ से थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे पहले, फिर थोड़ा सा आटा लगाएंगे और इसको थोड़ा सा बड़ा करके बेलेंगे, जिससे कि हमको स्टफिंग भरने में आसानी हो जाए। तब हम इसमें स्टफिंग भरने के लिए थोड़ा सा बेल लेते हैं पहले रोटी जैसा। ये देखिए बहुत ही आसानी से बेलने में आ जाता है। अब अपना स्टफिंग लेंगे जो मैंने पनीर और आलू का बना के रखा था, उससे भी एक हम बॉल ले लेंगे। इसमें मैं भर लूँगी, जितना स्टफिंग आपका आए उतना आप भर लीजिए।
इसको अच्छे से फोल्ड, इसको अच्छे से पैक कर लेंगे, कवर कर लेंगे सब साइड से। ये देखिए बिल्कुल ऐसे ही। और थोड़ा हाथ से पहले बढ़ा लेते हैं, फिर इसके ऊपर हम थोड़े से धनिया की पत्ती लगाएंगे। इससे देखने में बहुत ही अट्रैक्टिव दिखेगा ये। देखिए अभी से कितना अच्छा दिख रहा है ना। हाथ से थोड़ा सा फैला लेंगे पहले, फिर हम इसको थोड़ा सा बेलेंगे। बिल्कुल हल्के हाथ से बेलना है, नहीं तो फट जाएगा ये। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना, परफेक्ट। बिल्कुल ऐसे ही बनाना है हमको। अब हम इन्हें इस पे जो धनिया लगाया है ना, इसको पलट लेंगे और इसकी दूसरी साइड हम पानी लगाएंगे। बिल्कुल ज़रा सा पानी लगाएंगे ताकि ये, ये चिपक जाए। हमको इसको तवे पे चिपकाना है, इसलिए हम यहाँ पे पानी का यूज कर रहे हैं। और मैंने तवा भी गर्म होने के लिए रख दिया है। यहाँ पे मैंने लोहे का तवा लिया है, लोहे की तवा ही यूज करिएगा, इससे अच्छे से चिपक जाता है। अब हम इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे अच्छे से सिकने देंगे। अब ये थोड़ा सा सिक गया है तो हम इसको पलटा के देखते हैं। ये देखिए बहुत ही आसानी से ये सिक रहा है, कितने अच्छे से सिक गया। ये देखिए बिल्कुल अच्छा क्रिस्पी दिख रहा है ना। इसको पलट के दूसरे साइड से भी थोड़ा सेक लेते हैं पहले, फिर वापस पलट लेंगे, क्योंकि हमको धनिया की साइड से ज़्यादा नहीं सेकना है, नहीं तो धनिया पूरा जल जाएगा। अब चलिए तवे पे सेक लेते हैं हम इसको, सॉरी तवा हटा के सीधे गैस पे सेकेंगे। इसको हम सब साइड से सेकेंगे ताकि इसके किनारे वगैरह सब अच्छे से सिक जाएं, अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं। तो आपको मेरी रेसिपी अगर पसंद आ रही हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दीजिए। इसके ऊपर हम अच्छे से घी लगाएंगे। ये देखिए बनके तैयार है हमारा chur chur naan. तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी मुझे फॉलो करिएगा। ये देखिए परफेक्ट, कितना अच्छा टेस्टी दिख रहा है ना। तो देर किस बात की, झटपट से रेसिपी बनाइए और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ भी मेरी रेसिपी को शेयर करिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.